अस्सलाम वालेकुम। आज हम इंग्लिश के जो synonyms और antonyms जो हम कर रहे हैं उसमें जो 531 से लेकर 560 तक जो हमारे पास synonyms और antonyms हैं उनको हम कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो synonyms और एंटोनम है, जो वर्ड है हमारे पास वो है लिम्पिड। लिम्पिड का मतलब होता है शफाफ, वाज़ेह, साफ, समझ आने वाला या झलकदार, या आप साफ शफाफ उसको कह लें, बिल्कुल पानी की तरह साफ और शफाफ। तो इसके जो synonyms होंगे उसमें ट्रांस ट्रांसपेरेंट आएगा, क्लियर आएगा, अनक्लाउडेड आएगा। तो ये तीनों चीज़ें, तीनों इसके जो हैं वो synonyms होंगे। पीपीएससी के पेपर्स की बात करें तो उसमें लिम्पेट में ट्रांसपेरेंट एक मरतबा पूछा गया है जो ऑप्शंस दिए जाते हैं उनमें, और दूसरी मरतबा जो है वो क्लियर दिया गया है। इसी तरह एक मरतबा जो है वो इसका इसका एंटोनम भी पूछा गया है और उसमें जो आंसर था वो वेग था। अब देखिए यहाँ पे लिम्पिड का मतलब मैंने आपको बताया कि शफाफ होता है, वाज़ेह होता है, बिल्कुल साफ, आ, समझ आने वाला। तो यहाँ पे इसके अगर हम ऑपोजिट वर्ड की बात करें, antonyms की बात करें, तो उसमें हमारे पास वर्ड जो मौजूद है वो ऑपिक मौजूद है। ऑपिक की बात करें तो हम इस वर्ड को तकरीबन ये तीसरी या चौथी मरतबा पढ़ रहे हैं। इसका मतलब होता है, हमने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के अंदर भी पढ़ा कि ऐसी राइटिंग जो समझ से बालातर हो, जिसको समझना मुश्किल हो, जो एम्बिगुअस हो। तो अब यहाँ पे देखें कि ऑपिक का मतलब यहाँ पे क्लियर है synonyms में, तो लिम्पट का जो मतलब है या उसका जो synonyms है वो ट्रांसपेरेंट है, क्लियर है, अनक्लाउडेड है। तो यहाँ पे एंटोनम के अंदर ऑपिक, उसके बाद मडी और उसके बाद वैक। अब ये तीनों का मतलब जो है वो गैर वाज़ेह, और इसका मतलब कीचड़ वगैरह होता है, तो गैर वाज़ेह जो जिसको समझना जो है वो आ, मुश्किल हो। उसके बाद 532 है हमारे पास। 532 जो है वो बेनिश है। बेनिश की बात करें तो बेनिश का मतलब क्या होता है? दर बदर करना, जिला वतन करना, शहर बदर करना, निकाल देना, आ, ये इसके इस, इसके मीनिंग में आप इसको ले सकते हैं। तो एग्जाइल, एक्सपेल निकाल देना, एग्जाइल जिला वतन कर देना, मुल्क से निकाल देना, डीपोर्ट, आप अक्सर ये वर्ड सुनते हैं, डीपोर्ट कर दिया गया है, तो डीपोर्ट निकाल देना, मुल्क से निकाल देना, एक्सक्लूड। तो अब यहाँ पे ये चारों वर्ड सेम है। ये जो वर्ड है बैनिश, ये इसके लिए इस्तेमाल होता है, यानी एग्जाइल के लिए, एक्सपेल के लिए, डीपोर्ट करने के लिए, एक्सक्लूड के लिए। अब इसके antonyms की बात करें तो उसमें एडमिट आ जाता है, फिक्स आ जाता है, परमिट आ जाता है, यानी इजाज़त देना, इजाज़त नामा, मुस्तकिल तौर पे। फिक्स का मतलब होता है किसी चीज़ को जो है वो सही कर देना, दुरुस्त कर देना।
उसके बाद फिक्स कर देना, तो आप इसको जो है वो दुरुस्त करना, इसके antonyms यानी इसके ऑपोजिट ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये दूसरा वर्ड था। उसके बाद तीसरा जो वर्ड है वो एमिकेबल है। एमिकेबल का मतलब होता है खुश मिजाज, मिलनसार, हंसने हंसने वाला, ज्यादा जो है वो बातचीत करने वाला, दोस्ताना अंदाज में बातचीत करने वाला। तो एमिकेबल यहाँ पे कॉर्डियल, फ्रेंडली, कर्टियस, कोऑपरेटिव, मदद करने वाला, साथ देने वाला। तो यहाँ पे इसके synonyms यानी एक जैसे इसके ये अल्फाज हैं, amicable, cordial, friendly, courteous, cooperative. PPSC past papers की बात की जाए तो वहां पे कॉर्डियल भी ऑप्शन चार ऑप्शंस में से एक था, एक एक जगह, और दूसरी जगह इसका जो आंसर था वो कोऑपरेटिव था। फिर एक जगह इसका एंटोनम भी पूछा गया एमिकेबल का, और वहां पे उसका एंटोनम जो है वो हॉस्टाइल है, अनफ्रेंडली। अब देखें यहाँ पे फ्रेंडली अगर synonyms है तो एंटोनम इसके ऑपोजिट वर्ड होगा, यानी अनफ्रेंडली है। तो अगर इसकी बात की जाए तो आप इसको फ्रेंडली का मतलब या कोऑपरेटिव का मतलब मददगार, दोस्त, और दूसरी तरफ अगर हम बात करें हॉस्टाइल या अनफ्रेंडली की तो उसमें फिर मुखालिफ या बागी या दुश्मनी पर मबनी आप इसको कह सकते हैं। उसके बाद 534 है हमारे पास एसेंट। एसेंट का मतलब होता है मंजूरी, रजामंदी, कबूल करना, एग्रीमेंट करना। तो यहाँ पे देखें इसके synonyms में भी आपको वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा होगा एग्री, कॉन्सेंट, कॉन्सेंट रजामंदी, एग्री भी वही होता है, एक्सेप्ट तस्लीम करना, रेटिफाई। तो इन तमाम जो वर्ड्स हैं इनका यानी जो एसेंट है, ये एसेंट के तमाम synonyms हैं। इस तरह इस इसी तरह अगर हम antonyms की बात करें तो उसमें हमारे पास जो है वो डिसएग्री आएगा, रिफ्यूज आएगा। देखिए यहाँ पे एक्सेप्ट है तो एक्सेप्ट की जो ऑपोजिट होगा वो रिफ्यूज होगा, कॉन्सेंट है तो उसकी ऑपोजिट डिसएग्री होगा, एग्री है तो उसका भी डिसएग्री होगा। देखिए यहाँ पे आपने इन चीज़ों को जब आप लिखेंगे, जब ये कंप्लीट हो जाएंगे 250 हमारे पास जो आ, सिन, ये synonyms और antonyms हैं, और उसके बाद 150 प्रेपोजिशंस हैं। ये 400 500 पहले MCQs हो गए, तो जब ये 400 कंप्लीट हो जाएंगे इंशाल्लाह 25 25 दिसंबर से लेकर थर्टीएथ दिसंबर के दरमियान इंशाल्लाह ये कंप्लीट होंगे। तो जब ये कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद आप देखेंगे कि इन 250 में से पीपीएससी के जितने भी PAST PAPERS हैं या जो Websites हैं उनसे आपको ये इसके जो इसकी वेरिफिकेशन हो जाएगी कि ये इन्हीं में से ही आपके पीपीएससी के पेपर्स में पूछे जाते हैं। उसके बाद और यहाँ पे PAST PAPERS पे जितने आए हुए हैं वहां से भी ये MCQs लिए गए हैं। उसके बाद सॉरी हमारे पास 534 है एसेंट, तो हमने पढ़ लिया इसका एग्री, कॉन्सेंट, एक्सेप्ट, रेटिफाई, और इसके antonyms में आएगा डिसएग्री या रिफ्यूज, यानी इनकार करना या गैर मुत्तफिक होना। उसके बाद हमारे पास 535 है प्रॉस्पेरिटी। अक्सर वर्ड हम यूज करते हैं, प्रॉस्पेरिटी का मतलब होता है खुशहाली, सुकून, दौलत, तरक्की करना, कामयाबी, कामयाबियां समेटना, कामयाबी की तरफ गामजन होना, कामरानी की तरफ जाना, फलाह की तरफ जाना, बरकत होना। तो प्रॉस्पेरिटी, खुशहाली, बरकत, इनके इनमें इन मीनिंग में आप इसको ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने इसके सिनोनिम synonyms मौजूद हैं। वेल्थ है, सक्सेस है, दौलत, कामयाबी, कंफर्ट, सुकून, ग्रोथ जो है वो। अब ये चारों इसके चार वर्ड्स हैं। प्रॉस्पेरिटी, आप देखते हैं कि प्रॉस्पेरिटी का सक्सेस पेपर में, कंफर्ट या ग्रोथ, इनमें से अक्सर आप देखते हैं पेपर पीपीएससी के PAST PAPERS देखें तो उनमें आपको ये वर्ड मिले वर्ड्स मिलेंगे। इसी तरह antonyms की बात की जाए तो वहां पे एडवर्सिटी, हार्डशिप, फेलियर, यानी मुश्किलात या मुश्किल वक्त या नाकाम नाकामी। अगर यहाँ पे सक्सेस है तो सक्सेस का ऑपोजिट फेलियर होगा, कंफर्ट है तो अनकंफर्ट होगा, ग्रोथ है, इसी तरह वेल्थ है तो वेल्थ का जो है, अब ये यहाँ पे आपने इनके अंदर भी जो है वो एक मरतबा इसको अच्छे तरीके से याद कर लेंगे तो इसका मतलब है कि एक MCQs आपका नहीं बल्कि चार MCQs, एक ही MCQs है तकरीबन चार से पांच बल्कि मोर देन फाइव MCQs आपके कंप्लीट हो रहे हैं। तो प्रॉस्पेरिटी खुशहाली होता है और इसके जो synonyms होंगे वो wealth, success, comfort, growth, adversity, hardship और फेलियर होगा। उसके बाद हमारे पास 536 है डेवलिश। इसका मतलब होता है शैतान या शैतान की तरह का, आप इसको कह सकते हैं कि बुराई या एक तरह से आप इस, इसके मीनिंग में लानती का मतलब भी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्योंकि कर्स का मतलब होता है लानत करना, तो कर्स्ड इसका है। उसके बाद सैटनिक है, इवल है यानी बुराई, शैतान या शैतान की तरह, तो ये इसके synonyms होंगे, यानी डेवलिश का ये मतलब होगा। उसके बाद इसके antonyms की बात की जाए तो मॉरल यानी अखलाकी तौर पर नेको बद की समझ रखने वाला, फिर उसके बाद एंजलिक, तो इसका मतलब फरिश्ता सिफ्त होता है, ठीक है। तो अब देखें इसके antonyms आपके सामने, शैतान एक तरफ और शैतान बुराई, तो दूसरी तरफ क्या है, इसके ऑपोजिट बात की जाए तो अखलाकी जो अखलाक या आप कह लें फिर अच्छाई कह लें, नेकी और बुराई की समझ रखने वाला शख्स कह लें, फरिश्ता सिफ्त इंसान कह लें। उसके बाद 537 है हमारे पास नॉनचलेंट। नॉनचलेंट का मतलब होता है ठंडे मिजाज का, इत्मीनान से, सुकून से, गैर जज्बाती, जो जल्दी इमोशनल नहीं होता, अब यहाँ पे देखें कि यहाँ पे उसने लिखा हुआ है काम, कूल, डिस्पैशनेट और अनइमोशनल। तो ये इसके synonyms हैं, क्योंकि इसका मतलब ही ठंडे मिजाज का, इत्मीनान से चीज़ों को, मामलात को आराम से देखने वाला, सुकून से, तहम्मुल से ज़िंदगी गुजारने वाला, सोच समझ कर डिसीजन लेने वाला, सोच समझ कर बोलने वाला। यहाँ पे काम, कूल, डिस्पैशनेट और अनइमोशनल इसके synonyms हैं। और इसके antonyms में हमारे पास जो है वो डेलिबरेट, उसके बाद इमोशनल, डेलिबरेट है हमारे पास, इमोशनल है। ज़ाहिर बात अगर यहाँ पे अनइमोशनल है तो नीचे इमोशनल आ जाएगा। इसी तरह जो आ, हमारे पास जो है वो फिर एंथुसियास्टिक है, एंथुसियास्टिक और इमोशनल और डेलिबरेट इसके antonyms होंगे, यानी इसके ऑपोजिट होंगे। तो ये सारी चीजें जो है वो इसके अंदर आ जाती हैं। उसके बाद अगर हम बात करें हमारे पास जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो कोलिजन 538 है। कोलिजन का मतलब होता है तसादम, टकराव। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास क्लैश, उसके बाद हमारे पास स्मैश, एक्सीडेंट, कॉन्फ्लिक्ट, झगड़ा, तसादम होना, क्लैश होना, ठीक है। उसके बाद ये हमारे पास एक वर्ड प्रैंग है। उस इसी तरह हमारे पास जो इसके antonyms हैं उसके अंदर फ्लैटरी है, बिल्डिंग है, अवॉइडेंस है। तो वो ये सारी चीजें हमारे पास इसके ऑपोजिट हैं, यानी antonyms हैं। और अगर इनकी बात की जाए फ्लैटरी की, बिल्डिंग की, यानी तामीर करना, अवॉइडेंस, तो इस इनके जो मीनिंग है उसमें हम जो है वो कह सकते हैं कि तारीफ करना, हमवार करना, खुशामद करना, ठीक है। तो इनमें इन मीनिंग में इनको लिया जा सकता है। फ्लैटरी का मतलब यानी खुशामद करना, या आप ये कह सकते हैं कि चापलूसी करना, बहुत ज़्यादा खुशामद करना। 539 है इनर्ट। इनर्ट का मतलब होता है आ, हमारे पास गैर मुतहर्रिक, साकन, रुका हुआ, ठहरा हुआ, सुस्त, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसके आंसर आप देख लें कि इनर्ट का पीपीएससी डिफरेंट पेपर देखें तो कहीं पे आपको मोशनलेस मिलेगा, कहीं पे आपको स्टैटिक मिलेगा, कहीं पे आपको इमोबाइल मिलेगा यानी साकन, ठहरा हुआ, कहीं पे आपको लाइफलेस मिलेगा। तो ये चारों पीपीएससी के PAST PAPERS में आपको देखने को मिलेंगे एक ही वर्ड के, ठीक है। तो इनर्ट का मतलब होता है रुका हुआ, गैर मुतहर्रिक, साकन, सुस्त। तो यहाँ पे इसका जो इसके जो antonyms होंगे वो एक्टिव होगा, तेज, मुतहर्रिक, अलाइव, मोबाइल, हरकत करने वाला, एक जगह से दूसरी जगह जो है वो हरकत कर सकता हो। तो यहाँ पे देखें कि इनर्ट का इनर्ट के जो चार synonyms देख लें, मोशनलेस, इमोबाइल, स्टैटिक, लाइफलेस, और इसके जो antonyms हैं उसमें एक्टिव, अलाइव और मोबाइल है। उसके बाद 540 है हमारे पास इनफेलिबल।
अच्छा, इनफेलिबल क्या है जी? इनफेलिबल का मतलब क्या है? बेखता, यानी जिससे गलती ना हो या जिससे यकीनी तौर पर गलती ना हो, जो ऑथेंटिक हो, जो रिलायबल हो, जिस पे एतमाद किया जा सकता हो, जिसमें जो है वो गलती की गुंजाइश ना हो। तो यहाँ पे इसके synonyms आप देख सकते हैं, रिलायबल है, ऑथेंटिक है। अब अगर इसका इस वर्ड का आपके सामने antonyms आता है तो अनरिलायबल हो जाएगा, अनऑथेंटिक हो जाएगा। तो देखें रिलायबल, ऑथेंटिक, एरर फ्री, उसके बाद स्क्रपुलस, ये चारों वर्ड्स जो हैं वो आपके आते हैं, यानी ऐसा ऐसा काम जिसमें गलती के चांसेस ना हो, जो यकीनी तौर पर बिल्कुल ठीक हो, एरर फ्री हो, गलतियों से जो है वो पाक हो, ऑथेंटिक हो। इसके antonyms की बात करें तो अब यहाँ पे अगर एरर फ्री की बात हो रही है, ऑथेंटिक की बात हो रही है, रिलायबल की बात हो रही है, परफेक्शन की बात हो रही है, तो वहां पे यहाँ पे क्या आ गया? इम्परफेक्ट आ जाएगा, फॉल्टी आ जाएगा, एरिंग आ जाएगा, यानी गलती, अगर एरर फ्री है तो एरिंग आ जाएगा, ऑथेंटिक तो फॉल्टी आ जाएगा, रिलायबल इम्परफेक्ट या परफेक्ट यहाँ पे ऊपर है तो इम्परफेक्ट है, यानी इनफेलिबल का यहाँ पे परफेक्ट भी हो सकता है synonyms. तो यहाँ पे ये हमारे पास चार synonyms हैं और तीन antonyms हैं। synonyms में रिलायबल, ऑथेंटिक, एरर फ्री और स्क्रपुलस, और antonyms में इम्परफेक्ट, फॉल्टी और एरिंग। उसके बाद 541 है हमारे पास डिटोरिएट। डिटोरिएट की बात करें तो इसका मतलब होता है खराब होना, बिगड़ जाना, बिगाड़ना, बदतर कर देना, गिरावट यानी एक तरह से कमी, जवाल, तेजी से किसी चीज, स्लम्प का मतलब यही होता है कि जो इक्तिसाद बाजी यानी जिसके अंदर आपकी जो वैल्यूज हैं वो कम हो रही होती हैं, मार्केट गिर रही होती है, कोलैप्स होना, डिक्लाइन, स्लम्प, ये देखें इन तीनों के सेम वर्ड हैं। तो डेट्रियॉट का मतलब क्या होगा? डिक्लाइन, कोलैप्स, स्लम्प, यानी खराब होना, बदतर होना, यानी जवाल पजीर होना, तेजी से कम होना। तो इसके जो antonyms होंगे उसके अंदर इम्प्रूव आएगा, फिर इसके अंदर जो है वो रेक्टिफाई रेक्टिफाई आएगा, बेहतर करना, ठीक करना, मिटिगेट भी इसके अंदर एडजस्ट हो सकता है। उसके बाद 542 है हमारे पास कैनी। 542 कैनी। कैनी का मतलब होता है अक्लमंद, वाइज, विजडम, चलाक, होशियार, ज़हीन, दानिशमंद, बहुत ज़्यादा समझदार, ऐसा बंदा जो हर चीज़ पर अबूर रखता हो, सोचने समझने की ज़्यादा सलाहियत रखता हो, ज़हीन हो। तो यहाँ पे देखें क्लेवर, तेज, शार्प, इंटेलिजेंट, वाइज यानी अक्लमंद, इंटेलिजेंट, ज़हीन। तो यहाँ पे कैनी का मतलब क्लेवर, शार्प, इंटेलिजेंट और वाइज, यानी ये इसके synonyms हैं। antonyms की बात की जाए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा जी? अहमक या बेवकूफ़ इंसान। फिर उसके बाद जो रेकलेस है, रेकलेस लापरवाह, तो ये आपके antonyms होंगे। उसके बाद 543 है प्रोफेन। प्रोफेन का मतलब होता है गैर मजहबी, आप ये कह लें कि बेहुरमती करने वाला, गुस्ताखी करने वाला, लादीनियत यानी दीन से आरी बंदा। तो इसमें जो है वो अब्यूजिव हमारे पास आ जाता है, वल्गर आ जाता है, सेकुलर आ जाता है, तो उसको प्रोफेन कहते हैं। प्रोफेन के अब जो पेपर की बात करें पीपीएससी के, तो वल्गर और सेकुलर जो है वो इसके synonyms में पूछा गया है। फिर antonyms में जो है वो पूछा गया है। पायस हमारे पास एक वर्ड है, रिलीजियस, स्पिरिचुअल, यानी इसके ऑपोजिट की बात करें तो खुदा परस्त आ जाता है, अल्लाह ताला की इबादत करने वाला, परहेजगार, मुत्तकी, तकवा इख्तियार करने वाला। तो यहाँ पे देखें कि इसके प्रोफेन के गुस्ताखी करने वाला, इसके synonyms में अब्यूजिव, वल्गर और सेकुलर आएगा। और दूसरी तरफ antonyms की बात की जाए तो उसमें हमारे पास जो है वो रिलीजियस, स्पिरिचुअल और जो है वो प्यास आएगा, या इसको पाइस बोल सकते हैं आप। उसके बाद 544 है हमारे पास कॉम्बैट। कॉम्बैट का मतलब होता है, कॉम्बैट इसको आप कह सकते हैं, कॉम्बैट का मतलब होता है 544 है, इसका मतलब होता है बैटल, जंग करना, इनकाउंटर यानी लड़ाई करना, मुकाबला करना, मुकाबले में मार देना, सामना करना। तो जंग करना, लड़ाई करना, आ, मुकाबला करना, आ, सामना करना, तो ये आपकी कॉम, इसको, इसका जो कॉम्बैट है, कॉम्बेट है, इसके ये synonyms हैं। बैटल है, ब्लड शीट, उसके बाद हॉस्टैलिटीज है, इनकाउंटर है। तो आप PAST PAPERS अगर देखें तो वहां पे आपको हॉस्टैलिटीज भी मिलेगा वर्ड और बैटल भी मिलेगा इसके अंदर, इसके जो कॉम्बैट है उसके synonyms के अंदर। उसके बाद अब इसके antonyms की बात की जाए तो उसमें सपोर्ट आ जाता है, एग्रीमेंट आ जाता है, सरेंडर करना, ठीक है, उसके बाद सरेंडर करना, ट्रूस आ जाता है इसके अंदर। तो इसके जो ऑपोजिट आएगा यानी हिम्मत हार जाना, मुआहिदा कर लेना, झुक जाना यानी सरेंडर कर देना, एग्रीमेंट और सपोर्ट इसके अंदर, इसके जो antonyms हैं। इसके बाद 545 है हमारे पास ब्रेजन। ब्रेजन का मतलब होता है बेबाकी और डट कर मुकाबला करना, बेहयाई से कहना कि बस मैं ही ठीक हूँ। तो ब्रेजन जो है वो शेमलेस, यानी शेम होता है आपकी जो इस, इसको कह लें कि शर्म हया, तो शेमलेस यानी बेशर्मी, बेहयाई, ब्रैश और बोल्ड। तो यहाँ पे ये इसके synonyms होंगे ब्रेजन का, चूंकि इसका मतलब भी बेबाकी और डट कर बोलना, डट कर मुकाबला करना या बेबाकी से जो है वो बातें करना। तो इसके ऑपोजिट क्या आ जाएगा जी, शाय, उसके बाद टाइम्ड, उसके बाद कीप क्वाइट जो हम बोलते हैं, खामोश, हम्बल, पुरसकून। तो इसके ऑपोजिट जो है वो डरपोक, बुजदल, शर्मीला, आप इसको जो है वो इसके जो antonyms हैं उसमें ले सकते हैं। उसके बाद 546 है फिल्थी। फिल्थी का मतलब क्या होता है जी, गंदगी, उसके बाद आप इसको जो है वो नजासत कह सकते हैं, गलीज कह सकते हैं, कीचड़ कवर्ड इसमें जो मडी चूंकि कीचड़ को कहते हैं, अनक्लीन, डर्टी इसके synonyms हैं फिल्थी के। इसके बाद antonyms की बात की जाए तो उसमें क्लीन आ जाता है, साफ सुथरा, उसके बाद स्कर्ब्ड आ जाता है, अनऑब्जेक्शनेबल आ जाता है जिसपे किसी किस्म का ऑब्जेक्शन ना किया जा सकता हो, साफ सुथरा। यानी एक तरफ देखें ना, फिल्थी का मतलब है गंदा, तो डर्टी, अनक्लीन, मडी, ठीक है। तो इसके ऑपोजिट जो होगा वो फिर होगा साफ सुथरा, जिस पर किसी किस्म का एतराज ना किया जा सकता हो। उसके बाद 547 है हमारे पास C H A O S, chaos. Chaos का मतलब होता है इंतशार, गड़बड़, अफरा तफरी। तो यहाँ पे देखें डिसऑर्डर, एक ऑर्डर में चीज होती है ना, तो गड़बड़ तभी होती है जब चीजें डिसऑर्डर होती डिसऑर्डर होती हैं। तो क्यास का मतलब होगा डिसऑर्डर। उसके बाद कमोशन, हावक, कंफ्यूजन, ये इसके जो है वो synonyms हैं। अगर हम इसकी अब इसके ऑपोजिट जो होंगे वो antonyms होंगे। जैसे हमारे पास ऑर्डर है, मैनर है, मेथड है, तो ये इसके antonyms होंगे। उसके बाद 548 हमारे पास, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट इसमें, चूंकि मैंने इसीलिए इसके तकरीबन सात जो हैं वो synonyms लिए हैं, जिसमें से तीन से चार आप PAST PAPERS में देखेंगे पीपीएससी के। इसी तरह antonyms में भी दो जो है वो antonyms भी, यानी एक ही वर्ड है उसको कभी जो है वो उसका नाम चेंज करके वो पूछ लेते हैं बार बार। तो अगर आपको ये याद होगा इसी तरीके से तो आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी। और जहाँ पे आप लोग 500 600 MCQs PAST PAPER से कर रहे हैं, वहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ 150 या 200 MCQs करने के बाद तमाम ये जो synonyms antonyms आपको आते होंगे। तो यहाँ पे मार्वलस वर्ड है, मार्वलस हम कहते हैं, आ, आप इसको कह लें कि उम्दा चीज़ को या कोई बहुत ही अच्छी चीज़ को जो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, काबिल तहसीन हो, यानी ऐसी चीज़ हो जिस पर यकीन ना किया जा सकता हो, हैरत अंगेज़ हो, बहुत ही खूबसूरत हो। तो यहाँ पे देखें इसके अंदर हम ये वर्ड अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में बोलते हैं, अमेजिंग यानी हैरत अंगेज, रिमार्केबल परफॉर्मेंस है जी उसकी, सेंस, उसके बाद sensational, astonishing, astounding, amazing, phenomenal, stunning, हम ये सारे वर्ड जो हैं वो हमने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में सुने होते हैं। तो मार्वल, जहाँ पे मार्वलस की बात करें, मार्वलस की, तो वहाँ पे अस्टाउंडिंग आएगा, अमेजिंग आएगा, फिनोमिनल आएगा, स्टनिंग आएगा, रिमार्केबल आएगा, सेंसेशनल आएगा और अस्टॉनिशिंग आएगा। उसके बाद antonyms की बात करें तो चूंकि इसका दूसरी तरफ एंटोनिम की बात करें तो उसमें काबिल यकीन आ जाएगा, आम आ जाएगा, कुदरती तौर पे यानी बिलीव बिलीवेबल, तो ऊपर अनबिलीवेबल भी आ सकता है, क्रेडिबल, ठीक है, क्रेडिबल, तो ऊपर अनक्रेडिबल भी आ सकता है। इसी तरह ऑर्डिनरी यानी आम, ऊपर हम बात करें अमेजिंग की, फिनोमिनल की, बहुत ही आला, ज़बरदस्त, काबिल तहसीन, तो नीचे उसके antonyms हमेशा ऑपोजिट यानी ऑपोजिट वर्ड की बात करें तो उसमें फिर आम आएगा, क्रेडिबल आएगा, बिलीवेबल आएगा। इसी तरह 549 है हमारे पास इकोनॉमिक, हम कहते हैं इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल या इकोनॉमिक का मतलब होता है सस्ती, जिसमें ज्यादा मुनाफा हो, मुनाफा बख्श, या आप ये कह लें कि मुनासिब उसकी कीमत हो, मुनासिब इस्तेमाल हो। तो देखें प्रॉफिटेबल, सॉल्वेंट, प्रोडक्टिव, फ्रूटफुल, तो ये इसके जो है वो synonyms होंगे। इकोनॉमिक का जो synonyms पूछा जाता है वो प्रॉफिटेबल होता है, बाज़ औक़ात प्रोडक्टिव होता है। Antonyms की बात करें तो आप देखें अगर ऊपर प्रॉफिटेबल है तो नीचे ऑपोजिट होगा अनप्रॉफिटेबल, वेस्ट, लग्जरी, यानी वो चीज़ें गैर मुनाफा बख्श, आसाइशें जो है वो इसका आसाइशों, आसाइश यानी आप इसको कह सकते हैं लग्जरी। उसके बाद 550 हमारे पास, 550 की बात करें तो M A L I C E, इसका ये हमारे पास बनेगा मैलिस। मैलिस का मतलब होता है, मैलिस का मतलब आप ये कह लें कि हमारे पास आ जाएगा बुग्स या हसद या कीना परवरी या बुरा दिल, अदावत, तो इसके मीनिंग इसमें आ जाएंगे, यानी नफरत, अदावतें, बुग्स रखना, बुरा जानना किसी को, बुरा दिल रखना, हसद करना। तो यहाँ पे देखें बिटरनेस, स्पाइट और हेटर्ड, हेट्रेड, हेट्रेड, बिटरनेस और स्पाइट, ये तीनों इसके synonyms हैं। Antonyms की बात करें तो बेनोविलेंस, गुडविल। अब बेनोविलेंस और गुडविल हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसका मतलब क्या होता है जी? भलाई का जज्बा रखने वाला, मदद करने वाला, अच्छा नाम। उसके बाद हमारे पास 551 है डिप्लेट। डिप्लेट का मतलब होता है खर्च करना, इस्तेमाल करना, कम होना, खर्च करना मतलब कंज्यूम, रिड्यूस, एग्जॉस्ट, स्पेंड। तो ये सारे वर्ड्स हम पहले पढ़ चुके हैं। स्पेंड खर्च करना, यानी आप प्रैक्टिकल लाइफ में भी अपनी सुनते हैं, खुद भी बोलते हैं। रिड्यूस कम करना, स्पेंड खर्च करना, एग्जॉस्ट, कंज्यूम, तो इन चारों मतलब डिप्लेट, डिप्लेट का मतलब ही है खर्च करना, इस्तेमाल करना, किसी चीज को इस्तेमाल करना। अब यहाँ पे देखें कि इसके antonyms क्या होंगे, increase, augment, gain, augment, increase, gain, ये इसके antonyms होंगे, ठीक है। उसके बाद 552 है पैलिएट। पैलिएट का मतलब होता है कम, पैलिएट का हमारे पास, हाँ इसको भी आप कह सकते हैं आ, कम करना, या या आप ये कह लें कि किसी चीज़ की शिद्दत को कम करना, आ, या आप इसको और जो है वो क्या वर्ड दे सकते हैं, ईज मतलब आराम देना, सुकून देना। तो यहाँ पे देखें कि पैलिएट का मतलब क्या होगा, एलिविएट, डिमिनिशिंग यानी डिमिनिश कम करना, रिलीफ आसानी पैदा करना, ईज, ठीक है। उसके antonyms क्या होंगे, उसके मैग्नीफाई है, उसके बाद एग्जैजरेट है, एक्सपोज है, ये इसके antonyms होंगे। 553 है हमारे पास अराइवल। हम बड़ा आसान सा लफ्ज़ है चूंकि मिक्स करते हुए तकरीबन 10 ऐसे होते हैं जो बहुत ही सिंपल होते हैं, चूंकि सब इंस्पेक्टर में जो है वो पेपर में आसानी रखी जाती है applicants के लिए, डिवीजन या डिस्ट्रिक्ट बेस्ड जो टेस्ट होते हैं, इस वजह से। अराइवल का मतलब होता है कमिंग, यानी अराइवल का मतलब होता है आमद, दाखिला, रसाई हासिल करना, रसाई हासिल होना। तो कमिंग, एंट्री, अप्रोच, ये इसके synonyms होंगे। और antonyms की बात की जाए तो उसमें डिपार्चर आ जाएगा, लीव आ जाएगा, डिसअपेयरेंस आ जाएगा। डिपार्चर का मतलब होता है रवानगी, रुखसती, ठीक है। तो अराइवल, कमिंग, एंट्री और अप्रोच आपके synonyms हैं। और antonyms की बात की जाए तो उसमें डिपार्चर, लीव और डिसअपेयरेंस आ जाएगा। उसके बाद फस, फस की बात करें तो ये हमारे पास इसका जो synonyms है उसमें अडो है, एक्साइटमेंट है, कमोशन है और उसके बाद टम्बलेट है। अब इसका मतलब क्या होता है फास का? ये इसका मतलब लिया जाता है इख्तलाफ, झगड़ा या गड़बड़ होना, हंगामा करना। तो यहाँ पे देखें कि अडो है, कमोशन है, टेम्पलेट है, एक्साइटमेंट, मतलब एक्साइटमेंट के अंदर ये सारी चीजें होती हैं। तो एंटोनिम क्या होगा? आ, काम, बिल्कुल सुकून, या मुताबिकत, आसानी, रेस्ट, हार्मनी, ईज, ठीक है। ये ईज का वर्ड आप बार बार इसमें जो है वो देख रहे हैं। उसके बाद 555 है, क्योंकि तीन ऑप्शन जो होते हैं आपके चार में से वो तीनों इररेलिवेंट होते हैं। ये जो चौथा ऑप्शन, यानी आपको एक वर्ड पढ़ा होगा, उसका मतलब सिर्फ पता होगा तो आप उसका MCQs करेक्ट करेंगे, क्योंकि उसके नीचे जो ऑप्शंस होते हैं आप देखें अगर गौर करें तो आसान होते हैं, सिर्फ उसकी जो जो पहला वर्ड होता है वो मुश्किल होता है, वो हमने बहुत कम सुना होता है या पढ़ा होता है। उसके बाद ह्यूमिलिएट, ह्यूमिलिएट का मतलब होता है आ, हमारे पास इसको आप कह लें कि रसवा करना, बेइज्जत करना, बेइज्जती करना, जलील करना, तो डिग्रेड करना, तो डिग्रेड, डिके, उसके बाद एम्बेरस, अबेस। अब देखें ह्यूमिलिएट का अबेस भी PAST PAPERS में दिया गया, अबेस ए बी एस सी, और डिग्रेड भी दिया गया है, एम्बेरस भी दिया गया है। उसके बाद antonyms की बात करें तो ग्लोरियस, प्रेज, इनकरेज, ठीक है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो दाद देना और हौसला अफजाई करना जो इसके ऑपोजिट होंगे, यानी डिग्रेड तो इनकरेज करना, ग्लोरियस डीके ग्लोरियस ऑपोजिट में आ जाएगा, अबेस तो दूसरी तरफ प्रेज आ जाएगा, ठीक है। तो ऑपोजिट इसके साथ ही है। फाइव फिफ्टी सिक्स है मेमोरेबल। मेमोरेबल होता है ऐसी चीज जो जिसको भुलाना मुश्किल हो, जो आप यानी हमेशा याद रखें, जिसको हमेशा याद रखा जाए, नाकाबिले फरामोश आप कह सकते हैं, नाकाबिले फरामोश है ये वाकया मेरे लिए। तो वर्थ रिमेम्बरिंग, अनफॉरगेटेबल यानी आप उसको भुला ना सकें, नोटेबल। इसी तरह antonyms की अगर बात करें तो फॉरगेटेबल, ऑर्डिनरी, उसके बाद ट्रिफलिंग, ये सारे वर्ड्स इसके जो ऑपोजिट आ जाएंगे। यानी आप ये कह सकते हैं कि जग यानी मामूली सा जिसको आप भुला दें, जल्दी भुला दें। उसके बाद 557 है हमारे पास डेनिटी। डेनिटी का मतलब होता है उम्दा चीज़, खूबसूरत चीज़, मुहज़्ज़ब तरीके से या डेलिकेट, एलिगेंट, ग्रेसफुल, मार्वलस, जो अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। तो डेलिकेट, एलिगेंट, ग्रेसफुल, ये इसके synonyms होंगे, क्योंकि इसका मतलब ही होता है उम्दा चीज़, खूबसूरत चीज़। तो इसके antonyms की बात की जाए तो उसमें आ, हमारे पास जो है वो आ, अगर उम्दा चीज़ है, खूबसूरत चीज़ है, दूसरी तरफ बेहुदा चीज़ आ जाएगी, यानी क्रूड आ जाएगा। आ, उसके बाद हमारे पास जो है वो इंफीरियर आ जाएगा, यानी आप ये कह लें कमतर, ठीक है। तो इस ये इसके मीनिंग में आप ले सकते हैं। उसके बाद 558 है कॉन्ट्राडिक्ट। कॉन्ट्राडिक्ट का मतलब होता है मुतसादम, गलत साबित करना, झगड़ा करना, कॉन्ट्राडिक्ट यानी डिनाई, ऑपोजिट साइड पे डिस्प्यूट, तो इसके synonyms होंगे। Antonyms की बात की जाए तो उसमें कंफर्म, वेरीफाई, एडमिट यानी तस्दीक करना, तस्दीक करना, मानना, तो ये हमारे पास इसके antonyms होंगे। 559 नाइन है पैरिटी। पैरिटी का मतलब होता है मसावात, बराबरी, इत्तेफाक। तो देखें यूनिटी, इक्वलिटी, कंसिस्टेंसी, मुस्तकिल मजाजी, पैरिटी, ठीक है। उसके अब इसके antonyms की बात करें तो डिसएग्रीमेंट, अनलाइकनेस, यानी इन आप ये कह सकते हैं इनकार करना, मुकर जाना। उसके बाद 560 हमारे पास डेफिसिट। डेफिसिट का मतलब होता है खसारा, कमी या नुकसान, यानी आप कह सकते हैं शॉर्टफॉल, लॉस, डेट। तो इसके antonyms क्या होंगे? सरप्लस यानी फायदा, प्रॉफिट, ठीक है, तो यानी नफा आप इसको कह सकते हैं जी। तो ये हमारे 560 तक जो है वो MCQs हैं। 531 से लेकर 560 तक इंशा जो आज हमने डिस्कस किए हैं, इंशाल्लाह जो है वो बाकी भी विद the time यानी ट्वेंटी फाइव फिफ्थ से थर्टीएथ दिसंबर तक, चूँकि क्लासेस ऑनलाइन ऑफ हो रही हैं छुट्टियों की वजह से, तो इंशाल्लाह इस टाइम में हम जितना भी हमारा सिलेबस है वो भी कवर कर लेंगे और उसके बाद जो साथ जो एक्स्ट्रा जो भी करने को हुआ वो भी इंशाल्लाह अगर टाइम हुआ तो उसमें कर लेंगे। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।